Hello students, welcome to Abhilakshya Academy. Abhilakshya Academy में आप सभी का स्वागत है और आज हम देखने जा रहे हैं coding decoding का पार्ट थ्री, जो कि रहेगा क्या, Alphanumeric. पार्ट वन में और पार्ट टू में हमने क्या किया था, अल्फाबेट कोडिंग था, जिसमें क्या था, एक अल्फाबेट का कोड अल्फाबेट में कर दिया जाता है, जिसमें दो पार्ट थे हमारे, क्या इंक्रीज डिक्रीज था और एक था क्या जम्बल्ड, मतलब लेटर्स क्या कर दिए जाते थे, जंबल कर दिए जाते थे या इंक्रीज या डिक्रीज कर दिए जाते थे। ठीक है, तो अगर वो पार्ट आपने नहीं देखे तो आप उसको आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो और लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास coding decoding का पार्ट थ्री, जो कि रहेगा Alphanumeric. पहले समझ लेते हैं इसमें क्या होगा। देखो Alphanumeric से ही आप समझ रहे हो कि अल्फाबेट भी है उसमें और न्यूमेरिक है। देखो जैसे कि मैं ये कहूं कि सी ए टी कैट का कोड अगर मैं ये कहूं कि 24 है, ठीक है, तो इस तरह से आपको कोड दे दिए जाएंगे कि इस कैट का कोड जो है वो क्या है, 24 है। अब इसमें क्या करना है आपको, ये हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट क्लास में हमने अल्फाबेट के नंबर्स याद करे थे, जैसे ए का नंबर वन था, बी का नंबर टू था, सी का नंबर थ्री था, इस तरह से जेड का नंबर 26 था, तो कहीं ना कहीं उन्हीं की जरूरत हमें पड़ने वाली है यहाँ पर, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो लेटर्स हैं ये कहीं ना कहीं नंबर बनेंगे कैसे, वो उनके नंबर से ही मिलकर बनेंगे। ठीक है, तो इसमें क्या हो सकता है, जैसे सी का नंबर थ्री था, ए का नंबर वन था, टी का नंबर ट्वेंटी था, इन सभी को प्लस करने पर क्या कर दिया मैंने, ट्वेंटी फोर कर दिया। इसका मतलब आपको यही करना है कि आपको लेटर्स के जो नंबर्स हैं वो याद होने चाहिए, जैसा कि हमने फर्स्ट क्लास में कराया भी था याद। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, कहीं ना कहीं इन्हीं नंबरों से कुछ मल्टीप्लाई प्लस डिवाइड कुछ इस तरह से कर दिया जाता है और फिर एक कोड बना दिया जाता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का पहला सवाल। बिल्कुल, तो देखो फर्स्ट क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्या है, ए की वैल्यू वन है, पैट की वैल्यू थर्टी सेवन है, तो आपको बतानी है टैप की वैल्यू। ठीक है, यहाँ पर क्या है, ए की वैल्यू क्या गिवन है, वन गिवन है, और पैट की वैल्यू जो है वो क्या गिवन है, थर्टी सेवन। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि ये थर्टी सेवन आया कैसे, और फिर हमें टैप का कोड पता करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो क्या मैं ये कह सकता हूं ए का नंबर वन है और इसी वजह से ये वन कोड कर दिया गया है। बिल्कुल, पैट का अगर कोड पता करें तो पी का नंबर सिक्सटीन है, ए का नंबर वन है और टी का नंबर ट्वेंटी है। इन सभी को अगर मैं ऐड कर दूं तो twenty plus sixteen, thirty six plus one, thirty seven. तो इसका मतलब ये भी कोड ऐसा ही है कि इसके डायरेक्टली नंबर थे और इन सभी लेटर्स को क्या कर दिया गया, प्लस कर दिया गया। तो टी का नंबर ट्वेंटी है, ए का नंबर वन है और पी का नंबर सिक्सटीन है, तो इन सबको भी ऐड करने पर हमारा क्या आ जाएगा, थर्टी सेवन ही आएगा और आंसर क्या है आपका, थर्टी सेवन। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, कहीं ना कहीं जो इनका लिंक रहेगा वो अल्फाबेट के नंबर से ही रिलेटेड रहेगा। अब वो आपको ये देखना पड़ेगा कि जो नंबर्स हैं उनको मल्टीप्लाई किया गया है, डिवाइड किया गया है, प्लस किया गया है, माइनस किया गया है, या और भी कोई लॉजिक हो सकता है तो वो देखेंगे। ठीक है, देखो नेक्स्ट, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, C is equal to three, C का क्या कोड दे दिया गया है थ्री। तो अगर मैं कहूं कि C का कोड थ्री है और फियर का कोड क्या है थर्टी है, फियर का कोड क्या है थर्टी है, तो आपको कोड पूछा गया किसका, हेयर का। तो हमने कहा ठीक है हेयर का कोड पता कर लेते हैं। अब देखो यहां पर भी एक बार पहले क्या करेंगे, हम लेटर्स के नंबर लिखेंगे कि सी थ्री नंबर पर आता है तो शायद वो थ्री ही होगा, एफ सिक्स पर आता है, ई फाइव पर आता है, ए वन पर आता है और आर एटीन पर आता है। अगर इन सभी को ऐड अगर मैं कर दूं तो शायद मेरा काम आसान हो जाएगा और ये थर्टी आ जाएगा। देखो छह और पांच ग्यारह और एक बारह, बारह और अट्ठारह तीस, बिल्कुल ये भी क्या आ रहा है, इन सभी को ऐड करने पर तीस आ रहा है। तो यहाँ पर हेयर का कोड एच एट है, ए वन है, I nine है और आर एटीन है। अगर इन सबको भी ऐड करें तो अट्ठारह और नौ सत्ताईस और एक, अट्ठारह और नौ सत्ताईस, सत्ताईस सॉरी अट्ठारह और नौ आपका सत्ताईस आएगा, सत्ताईस और एक अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ क्या आ जाएगा छत्तीस आ जाएगा। तो आंसर क्या है आपका थर्टी सिक्स। बिल्कुल इस तरह से इसमें भी ऐसा ही था कि सभी को क्या करना था, ऐड करना था। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखो क्या है। इसने कहा कि गो जो है वो बत्तीस कोड बना रहा है, शी जो है वो चालीस कोड बना रहा है और जो सम है वो आपका कोड आपसे पूछा गया है। ठीक है, अब देखो क्या जी का नंबर सेवन है, बिल्कुल। ओ का नंबर फिफ्टीन है, क्या ये जुड़ने पर या ऐड करने पर क्या ये बत्तीस आ रहा है? हमने कहा नहीं ये बत्तीस नहीं आ रहा है, बाईस आ रहा है। तो अगर बाईस आ रहा है तो हो सकता है प्लस टेन कर दिया गया हो, हमने कहा ठीक है इसमें भी प्लस टेन कर कर बत्तीस आ जाएगा। क्या ये लॉजिक दूसरे वाले में भी लग रहा है? देखो एस उन्नीस पर है, एच एट पर है, ई पांच पर है। अगर इन सभी को मैं ऐड कर दूं तो उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस और पांच कितना आ जाएगा आपका बत्तीस, और बत्तीस में क्या दस प्लस करने पर चालीस आएगा? आपने कहा नहीं, यहां पर सेम लॉजिक नहीं लगा। इसका मतलब कहीं ना कहीं हम गलती कर रहे हैं या हमारा लॉजिक क्या है, गलत है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कैसे कर सकते हैं इसको। देखो क्या जी का नंबर, जी का जो ओपोजिट लेटर है, जी का जो ओपोजिट लेटर है क्या था वो जीटी रोड, मतलब टी ओपोजिट है, और टी का नंबर क्या होता है ट्वेंटी। ओ ओ का ऑपोजिट क्या है आपका, एल है और एल का नंबर है बारह। तो क्या इनको जोड़ने पर बत्तीस आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। इसका मतलब क्या है, इन लेटर्स का ऑपोजिट लेटर के नंबर लिखे गए हैं यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह एस उन्नीस पर, एस का जो ऑपोजिट लेटर है वो एच है और एच एट पर आता है। एच का ऑपोजिट लेटर एस है और एस उन्नीस पर आता है। और ई ई जो है, ई का ऑपोजिट जो लेटर है वो वी है जो बाईस पर आता है। अगर इन सभी को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, ये चालीस आ जाएगा। देखो क्वेश्चन गलत है, ये उनचास आएगा, ये यहां पर उनचास है, फोर्टी नाइन है, ये फोर्टी नाइन होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पर ठीक कर लेते हैं। अगर ये फोर्टी नाइन है तो देखो आठ और बाईस, ठीक है, तीस हो गया, तीस और उन्नीस फोर्टी नाइन, ये ठीक है क्वेश्चन, ये फोर्टी नाइन नहीं है यहाँ पर, ठीक है, फोर्टी नहीं है, फोर्टी नाइन है। अब देखो, अब इससे पूछा गया कि सम का क्या कोड होगा, तो सम का जो कोड होगा, देखो एस का ऑपोजिट लेटर एच, एच का नंबर आठ है, एच का नंबर क्या है, आठ है। ओ का opposite letter L, L number बारह पर है। एम का ऑपोजिट लेटर एन, एन चौदह नंबर पर है और ई, ई का ऑपोजिट नंबर वी है, बाईस पर है, ठीक है। तो इन सभी को जब आप ऐड करोगे तो आठ और बाईस तीस, तीस और बयालीस और ये आपका सॉरी बत्तीस, बयालीस और ये छप्पन आ जाएगा, छप्पन आ गया आपका ये, ठीक है। इस तरह से आप इसको कर सकते हो, ठीक है। ये ऑपोजिट लेटर्स के क्या थे, नंबर थे। नेक्स्ट देखो, ई फाइव पर है, ई जो है वो फाइव दिया हुआ है, होटल जो है, होटल जो है बारह पर है और लैम्ब जो है वो किस पर आएगा, ठीक है। देखो अगर ई फाइव पर है तो क्या मैं ये बोल सकता हूं ई का नंबर वन है तो शायद, सॉरी ई का नंबर फाइव है, ई का नंबर क्या है, फाइव है और उस पर फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब देखो होटल जो है बारह पर है, हो सकता है भाई ई का नंबर फाइव है तो इन सबको जोड़ने पर बारह आ जाए, लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता, तो काफी लेटर है। एच एट है, ओ फिफ्टीन पर है, टी ट्वेंटी पर है, ई फाइव पर है और एल क्या है, ट्वेल्व पर है, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, इन सभी को जोड़ने पर तो ट्वेल्व नहीं आएगा, तो हमने कहा ठीक है ऐसा हो सकता है कि भाई ऐसा भी तो दिख रहा है हमें कि ये लास्ट लेटर है, ये लास्ट लेटर है, तो शायद इसका नंबर ट्वेल्व हो, तो यहाँ पर बी जो है वो दूसरे नंबर पर आता है, क्या वो लेटर आखिरी नंबर दो ऑप्शन में दिख रहा है? हमने कहा नहीं, इसका मतलब ये लॉजिक कहीं ना कहीं तो गलत है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखो कुछ और लॉजिक ढूंढते हैं। ई पांच पर है, अगर इन सभी को ऐड करोगे आप, ठीक है, देखो आठ और पांच बीस, बीस और बीस चालीस, चालीस और बीस फिर से साठ आ जाएगा। तो हमने कहा साठ को बारह बनाया है, क्या ये कह सकते हैं भाग किया है इसको पांच से? क्यों पांच से भाग किया है? क्योंकि ये पांच लेटर थे, इसका मतलब एवरेज निकाला गया है, एक औसत निकाला गया है इन सभी का। अगर ई पांच पर था तो पांच को किससे भाग कर दिया गया था? एक से भाग कर दिया, क्योंकि वो एक ही लेटर था। तो इसी तरह यहां पर एल बारह पर है, ए एक पर है, एम तेरह पर और बी दो पर है। इन सभी को ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा? अट्ठाईस। और अट्ठाईस को किससे भाग करना पड़ेगा आपको? चार से भाग करना पड़ेगा। और जब चार से भाग करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका? सात। देखो अट्ठाईस भी ऑप्शन में ये नहीं कर लेना है, बिल्कुल भी गलती से नहीं करना है, ठीक है, ध्यान रखना है इस चीज का। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डीप जो है वो गिवन है साठ और जो रैबिट है, रैबिट का जो कोड है वो सौ है, तो आपको पता करना है क्या? हेयर का कोड, ठीक है। अब आप यहाँ पर क्या करोगे, नंबर लिखोगे, क्योंकि Alphanumeric है तो नंबर तो लिखने पड़ेंगे हमें। तो डी चार पर है, ई पांच, ई पांच, पी सोलह। अब यहां पर देखो आप, क्या ये सभी जोड़कर साठ आ रहे हैं? हमने कहा नहीं, देखो सभी को जोड़कर क्या आएगा, सोलह और चार बीस, बीस और दस तीस। तो हो सकता है ये तीस का क्या हो, दो गुना हो, साठ। बिल्कुल ऐसा ही लॉजिक नेक्स्ट में भी लगना चाहिए। आर अट्ठारह पर है, ए एक पर है, बी दो पर है, आई नौ पर है और टी बीस पर है, ठीक है। अट्ठारह और दो बीस, बीस और दस तीस, तीस और बीस पचास, पचास का भी क्या है ये दो ही गुना है। इसका मतलब लॉजिक बिल्कुल ठीक है, जो भी नंबर ऐड करके आएगा उसका बिल्कुल क्या करना है आपको, डबल करना है बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पर एच आठ पर है, ए एक पर है, आई नौ पर है, आर अट्ठारह पर है, इन सभी को ऐड करोगे तो क्या आ रहा है थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स का दो गुना करोगे तो क्या आ जाएगा बहत्तर। आंसर क्या है बहत्तर। छत्तीस नहीं है, गलती से छत्तीस पर टिक नहीं करना है, आपको डबल करना है, क्योंकि यहाँ पर सभी कोड में क्या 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 किया गया था, डबल किया गया था, ठीक है। इस चीज का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो, रेड को कोड कर दिया गया है छह सात बीस से, ठीक है, यहां पर लिख लेते हैं। अब ये बड़ा कोड है तो कहीं ना कहीं इनका नंबर कुछ ना कुछ जोड़ घटा कर दिया गया होगा, जो कि लिखा है क्या, छह सात और बीस, ठीक है, मतलब छह सात दो और शून्य लिखा गया है। अब इसने पूछा है भाई ग्रीन का क्या कोड होगा, ठीक है बता देंगे ग्रीन का। देखो यहां पर क्या करेंगे, देखो आर अट्ठारह पर आता है, ई पांच पर आता है और डी चार पर आता है। तो ऐसा देखने को मिल रहा है यहाँ पर कि अट्ठारह में शायद ये बीस बन गया है दो जोड़ने पर, इसी तरह पांच से ये सात बन गया है दो जोड़ने पर, इसी तरह चार से ये छह बन गया है दो जोड़ने पर, ठीक है। ये छः सात बीस जो है वो एक बड़ा नंबर दिख रहा था, तो कहीं ना कहीं दो नंबर से रिलेट कर सकते थे। तो 18 से दो प्लस हुआ, पाँच से दो प्लस हुआ, इस तरह से यहाँ पर प्लस हुआ। तो इसका मतलब जी सात आर एटीन पर है, ई पाँच पर, पाँच पर और एन चौदह पर है। तो सब में दो प्लस कर देंगे तो सात में दो प्लस किया क्या आया, नौ आया, ठीक है। अट्ठारह में दो प्लस किया तो आया बीस, पाँच में दो प्लस किया तो आया सात, क्या सेवन टू जीरो नाइन किसी में आंसर है? हाँ अभी दो में है। फिर से पाँच में दो प्लस किया क्या आया, सात, सतहत्तर बीस नौ, सात हजार दो सौ नौ किसी में आंसर है, सात हजार दो सौ, सॉरी सतहत्तर हजार दो सौ नौ, सतहत्तर हजार दो सौ नौ, हाँ एक ही ऑप्शन में है और ऐसा ही आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर और करना चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो, चौदह में दो प्लस किया सोलह, तो आंसर पूरा क्या आएगा, सोलह सतहत्तर बीस और नौ। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हो। कहीं ना कहीं इनमें ही प्लस माइनस किया गया था, लेकिन अल्फाबेट का कोड नंबर में दिया गया था, तो इस तरह से आप इसको कर सकते थे। तो कहीं ना कहीं ये लिंक ऐसे ही रहेंगे, अल्फाबेट के जो नंबर्स हैं वही उन्हीं को ही कुछ ना कुछ प्लस माइनस करके, मल्टीप्लाई करके या डिवाइड करके या एवरेज निकाल के, ओपोजिट लेटर्स लेके, तो कहीं ना कहीं ये वही कोड बनेंगे। Alphanumeric में इतना ही रहता है ये हमेशा, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, और अच्छे से पढ़ते रहिए। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, और अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ बहुत अच्छा लग रहा है तो आप उसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और लाइक करें, ठीक है। और अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आपको या कोई आप सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, ठीक है। तो तब तक के लिए नेक्स्ट क्लास के लिए मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।